नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में एक तरफ कोरोना का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है तो दूसरी तरफ लगातार बारिश की वजह से कई जिलों में बाढ़ की स्थिति बन गई है। बिहार और नेपाल के तराई क्षेत्रों में हो रही रुक रुक कर बारिश के कारण कई इलाकों में बाढ़ का खतरा बना हुआ है। कई नदियां अभी भी उफान पर हैं। खबर यह मिल रही थी कि 17 जुलाई से बिहार में मौसम थोड़ी शांत होगी और बारिश की रफ्तार घटेगी, लेकिन मौसम विभाग के अनुसार बिहार के कई जिलों में 18 से 20 जुलाई तक बारिश होने की संभावना है। बिहार सरकार के जल संसाधन मंत्री संजय झा ने ट्वीट कर यह जानकारी दी कि बिहार के पूर्वी एवं पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, गोपालगंज जिलों में 18 से 20 जुलाई के बीच, जबकि सीतामढ़ी, मधुबनी, शिवहर, दरभंगा, अररिया, किशनगंज, सुपौल, सहरसा, पूर्णिया और कटिहार में 20 जुलाई को बारिश की संभावना है। जल संसाधन विभाग ने जो जानकारी दी है उसके अनुसार बागमती नदी के जल स्तर में गिरावट देखी जा रही है, लेकिन हायाघाट दरभंगा में उसके जल स्तर में वृद्धि हुई है। महानंदा नदी के जल स्तर में भी गिरावट हुई है, लेकिन बूढ़ी गंडक नदी के जल स्तर में वृद्धि मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, खगड़िया के कुछ जगहों पर दर्ज की गई है। खबर यह भी है कि बूढ़ी गंडक नदी रेवा घाट में खतरे के निशान के ऊपर बह रही है। वहीं गंगा नदी ने अभी तक कहीं खतरे के निशान को पार नहीं किया है, लेकिन उसके आसपास ही जमी हुई है। गंगा के जल स्तर में भी पटना, मुंगेर, भागलपुर के कई जगहों पर वृद्धि बताई जा रही है। हालांकि मौसम विभाग के अनुसार यह भी बताया गया है कि बिहार में हवा शुष्क हो रही है और इसके साथ ही चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र झारखंड की तरफ बढ़ता जा रहा है और उत्तर प्रदेश के तटवर्ती क्षेत्रों में चलने वाली हवाओं का रुख बिहार होते हुए झारखंड और छत्तीसगढ़ की तरफ जा रहा है। इसकी वजह से बिहार में अब धीरे धीरे मौसम सामान्य हो रहा है। बिहार के कई जिलों में अब तक जो बारिश हुई है उसने पहले से ही काफी तबाही मचा रखी है। बिहार में इस साल आकाशीय बिजली गिरने के कारण करीबन डेढ़ सौ से ज्यादा लोगों की अब तक जान जा चुकी है। बाढ़ के संभावित खतरे को लेकर नीतीश कुमार लगातार बैठकें कर रहे हैं। वे बाढ़ से प्रभावित क्षेत्रों का भी दौरा कर चुके हैं। दूसरी ओर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने भी एनडीआरएफ की टीम के साथ बैठक की है। बाढ़ की संभावित खतरे को लेकर फिलहाल तैयारियां जोरों पर है। कटिहार, किशनगंज, अररिया, सुपौल, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सारण, मधुबनी तथा पटना जैसे जिलों में बाढ़ का हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। हालांकि सरकार का कहना है कि बिहार में बाढ़ की स्थिति फिलहाल नियंत्रण में है, लेकिन इस बाढ़ ने किसानों की मुश्किलें जरूर बढ़ा दी हैं। कई इलाकों में खरीफ फसल बर्बाद हो गई है। न जाने कितने ही लोगों को घर छोड़ दूसरे जगहों पर ठिकाना ढूंढना पड़ा है। तो खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।